Past two days का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Past two days का मतलब होता है पिछले दो दिन या पिछले दो दिन से, यानी कि जैसे आप ये कहें कि पिछले दो दिन से भारी बारिश हो रही है तो आप कह सकते हैं It rained heavily for the past two days. It rained heavily for the past two days. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैं पिछले दो दिनों से अस्वस्थ महसूस कर रहा हूँ तो आप कह सकते हैं I have been feeling unwell for the past two days. I have been feeling unwell for the past two days. या अगर आप ये कहना चाहें कि पिछले दो दिनों से तापमान में गिरावट हो रही है तो आप कह सकते हैं the temperature has been dropping for the past two days. या अगर आप ये कहना चाहें कि हम पिछले दो दिनों से इस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो आप कह सकते हैं we have been working on this project for the past two days.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।